हम्म तो हमने अ, कल देखा था जो है क्या कहते हैं नॉर्मल ट्रिगर हमने बनाए थे बेसिकली जब हमने लास्ट टाइम पे बात करी थी। आज हम जो देखने वाले हैं कि एक्चुअली में salesforce क्या बोलता है कि जितने भी ट्रिगर होते हैं ना वो लॉजिकलेस ट्रिगर होने चाहिए। लॉजिकलेस ट्रिगर का मतलब क्या है, हर एक ट्रिगर के अंदर मैक्सिमम वन लाइन होनी चाहिए बस, उससे ज्यादा नहीं लिखना चाहिए आपको। मैक्सिमम वन लाइन लिखो आप उस ट्रिगर के अंदर, और उसके बाद आपका जो भी लॉजिक है सब कुछ है वो आपका एक क्लास में होना चाहिए। वो हैंड, उसको हम बोलते हैं हैंडलर क्लास, ठीक है, हैंडलर क्लासेस। और धीरे धीरे आगे चल के जब पढ़ने लगोगे तो उसको हम बोलेंगे डिस्पैचर क्लासेस, ठीक है। अभी हम सिर्फ और सिर्फ अभी हम दोनों दोनों क्लासेस का कॉन्सेप्ट देखेंगे। पहले हम देखेंगे हैंडलर का, जब हैंडलर क्लासेस की चीजें क्लियर हो जाएँगी तो फिर हम देखेंगे कि डिस्पैचर का कॉन्सेप्ट क्या होता है, ठीक है। और हम क्या करेंगे, जो भी हमने ट्रिगर बनाए हैं ऊपर उसी ट्रिगर को हम कन्वर्ट करेंगे पहले हैंडलर क्लास में, और फिर अब से जो हम आगे बनाएँगे ट्रिगर वो सारे के सारे जो है क्या कहते हैं हम हर एक ट्रिगर को यूज करेंगे अपने हैंडलर क्लासेस का यूज करके, डिस्पैचर क्लासेस का यूज करके, ठीक। ये हम करने वाले हैं। सो, हम चलते हैं क्विकली ऑर्ग में, स्क्रीन दिख रही होगी,
हाँ जी दिख रही है।
ठीक है। तो हमने लास्ट सेशन में जो बनाया था वो बनाया था अकाउंट ट्रिगर का, अकाउंट ट्रिगर, ठीक है। तो ये हमारा बड़ा सा अकाउंट ट्रिगर था जिसमें कई सारे हमारे पास इवेंट्स लगे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है। अब हम बात करते हैं अकाउंट, इसको हम कॉपी कर लेते हैं। सबसे पहले लेट्स से कि आप, आपने कोई कंपनी ज्वाइन करी, ठीक है, और आपको एक रिक्वायरमेंट दी गई है जो कि आपको बोला गया है कि आप इस ट्रिगर को, आपके पास एक ट्रिगर दिया गया आपको, और जो है क्या कहते हैं आप इस ट्रिगर को कन्वर्ट करना है आपको एपेक्स के हैंडलर क्लासेस के कॉन्सेप्ट में। हैंडलर क्लास आपको बनानी है इस ट्रिगर की और उसमें कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इस, इस ट्रिगर को कॉपी करोगे और एक क्लास बनाएँगे हम, ठीक है। फाइल न्यू एपेक्स क्लास में जाके और उसका नाम दे देंगे apex, apex sorry account trigger जो भी हमारा नाम है, और उसके आगे हम एक और वर्ड डाल देंगे हैंडलर। तो इससे क्या होगा, हम ये बता रहे हैं कि ये जो क्लास है अकाउंट ट्रिगर हैंडलर, ये अकाउंट ट्रिगर की, क्योंकि इसमें हमने नाम लिख रखा है उस ट्रिगर का, उसकी हैंडलर क्लास है, ठीक है। और इस पे हम क्लिक कर देंगे ओके। अब ये हमारे पास एक क्लास आ गई, ठीक। अब हम क्या करेंगे, हमें इस क्लास के अंदर मेथड्स बनाने होंगे। कितने मेथड बनाने होंगे, कौन-कौन से मेथड बनाने होंगे, वो है ये एक, एक जितने भी इत-, यहाँ पे इवेंट होंगे, जैसे कि हमारे पास बिफोर इंसर्ट है, बिफोर अपडेट है, आफ्टर इंसर्ट है, तो आपको उन उतने इवेंट के मेथड बनाने हैं। तो आप यहाँ पे बनाओगे, पब स्टैटिक मेथड बना लो। स्टैटिक मेथड का यूज पता है हमें कि वो क्लास से डायरेक्ट कॉल हो जाएगा और उसमें हमें इंस्टेंस बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। तो हम इसमें बनाएंगे पब्लिक स्टैटिक वॉइड, और मैं भी पहले मैं बिना स्टैटिक के आपको बताता हूँ, और आपको जैसे बनाना है बिफोर इंसर्ट का, ठीक है। तो मेथड का नाम कुछ ऐसे डाल सकते हो, हैंडल बिफोर इंसर्ट, ठीक है। ओ, और ऐसे हमारा मेथड बनता है। मेथड में कोई प्रॉब्लम, सिंटैक्स में कुछ भी,
नहीं भैया।
ठीक है। अब हम इसको जो है क्या कहते हैं, पेस्ट करके हमारे पास एक और है बिफोर अपडेट, सॉरी ज्यादा जूम कर दिया। हम्म, हमारे पास एक और है बिफोर अपडेट, तो हम एक और मेथड बनाएंगे हैंडल बिफोर अपडेट, ठीक है। ये बेसिकली मेथड का जो नेम बनाते हो ना, तो नेम बनाते समय कोशिश करो कि ये एक मीनिंगफुल नेम है। जैसे कि हैंडल बिफोर अपडेट मतलब ये क्लियरली कह रहा है कि इसके अंदर जो कोड लिखूंगा, सॉरी बिफोर इंसर्ट, इसके अंदर जो कोड लिखूंगा वो उस लॉजिक को हैंडल करेगा जब भी कोई रिकॉर्ड इंसर्ट होगा उससे पहले वाला। एंड then फिर हमारे पास है आफ्टर इंसर्ट, तो फिर हम एक मेथड बनाएंगे public void handle after insert, ठीक है। अब लेट्स से कि मेरे पास एक और है, आफ्टर इंसर्ट के बाद मैंने एक और डाल दिया आफ्टर अपडेट, ठीक है, अपडेट ऐसा कुछ है आपके पास, तो आप यहाँ पे एक और मेथड बनाओगे और उसका नाम दे दोगे public void handle after update, ठीक है। ये कर दोगे और सेव कर दो, आपकी क्लास बन गई, इसमें कोई मतलब वो नहीं है। अब क्लास बनने के बाद अब आप जो है ट्रिगर पे जाओगे और सबसे पहले अब आप एक एक मेथड, एक एक मेथड को हमें इंप्लीमेंट करना है। अब हैंडल बिफोर इंसर्ट, इसको आपको पता है कि आपने ये किस लिए बनाया, आपने इसके लिए बनाया, आप अपनी सुविधा के लिए लिख सकते हो कि आपने किस इवेंट के लिए बनाया, ठीक है। बिफोर इंसर्ट इसको बनाया आपने, बिफोर अपडेट इसको बनाया आपने, आफ्टर इंसर्ट एंड देन इसको बनाया आफ्टर अपडेट।
ठीक है, तो ये आपका इतना आपने लिख लिया अपने हिसाब से। अब आपको क्या करना है, आपको ट्रिगर से जाना है और आपका जो बिफोर इंसर्ट वाला कोड है वो इसके अंदर लिखना है। तो आप क्या करोगे, आप सबसे पहले जाओगे, आपको पता है कि ये बेसिकली है जो कोड आपका, ये बिफोर इंसर्ट और अपडेट दोनों के लिए है। तो आप क्या करोगे, आपका ये जो पूरा का पूरा कोड है उसके अंदर, ये कहाँ जा रहा है, ओके, ये इतना कोड जो है आप इसको पूरा उठाओगे, कॉपी करके यहाँ पे अपने बिफोर इंसर्ट वाले कोड के अंदर पेस्ट कर दोगे। ठीक है, ये जो भी है। अब कमेंट मैं इसको हटा देता हूँ या पड़े रहने देते हैं कमेंट, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, इसमें कोई डाउट?
नहीं भैया।
ठीक है, मैं एक बार इसको कर लेता हूँ इंडेंट। तो सबसे पहले जो आपको करना है वो यही करना है, आपको वहां से कोड उठा के लाना है और पेस्ट कर देना है। वो कौन सा कोड उठा के लाना है, जो आपका करेक्ट कोड है। अब जैसे इसमें कह रहा है कि हाँ, अब इसमें देखो ना, इसमें एरर दे रहा है लाइन नंबर 11 पे। तो ये जो ट्रिगर डॉट न्यू होता है ना, वो जब आप इसको ट्रिगर में लिखते हो, जो क्या कहते हैं, हमने ट्रिगर डॉट न्यू में क्या बोला था, हमने बोला था कि एक्चुअली में आपको लिस्ट ऑफ एस ऑब्जेक्ट देता है, है ना।
हाँ जी।
ठीक है, अब जब हम ट्रिगर के अंदर ट्रिगर डॉट न्यू यूज करते हैं, जब हम ट्रिगर के अंदर ट्रिगर डॉट न्यू यूज करते हैं तो वो आपको ट्रिगर डॉट न्यू जो है क्या कहते हैं डायरेक्टली उसको दे देता है। जैसे इस पे है तो आपको डायरेक्टली लिस्ट ऑफ अकाउंट दे देगा, ऐसे करोगे तो आपको लिस्ट ऑफ अकाउंट दे देगा। लेकिन जब यही ट्रिगर डॉट न्यू वेरिएबल आप यहाँ पे अपने क्लास में यूज करने की कोशिश करोगे तो वो एरर देगा, कभी ये चल जाएगा कभी एरर देगा। जैसे अभी मैं कल परसों ट्रेनिंग दे रहा था तो वहां पे ये चल गया था, क्लास के अंदर ही बिना किसी एरर के चल गया था। ठीक है, आज नहीं चल रहा है, आज कह रहा है कि invalid loop variable type expected S object was account, है ना। क्योंकि यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं अकाउंट पे लूप रन करो, but trigger dot new actually में लिस्ट ऑफ एस ऑब्जेक्ट देता है, है ना। तो हम क्या करते हैं, हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम ट्रिगर डॉट न्यू के पहले दो ब्रैकेट लगाएं पैरेंथेसिस और उसके अंदर लिस्ट दें लिस्ट ऑफ अकाउंट, क्योंकि हम क्या कह रहे हैं कि एस ऑब्जेक्ट बेसिकली, जैसे कि लास्ट टाइम हमने बात की थी ना कि एस ऑब्जेक्ट जो होता है वो पेरेंट होता है। मैं एक काम करता हूँ ना, लूसिड हम, एक मिनट, हाँ बेसिकली एस ऑब्जेक्ट क्या होता है, पेरेंट होता है हमारा। एस ऑब्जेक्ट के अंदर स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट होता है जो कि हमारा अकाउंट, कॉन्टैक्ट ये सब होते हैं, और कस्टम ऑब्जेक्ट होता है, है ना। तो एस ऑब्जेक्ट से हम कस्टम या स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट में टाइप कास्ट कर, कर सकते हैं, इसको बोलते हैं टाइप कास्टिंग। अभी इस पे टाइप कास्टिंग पे ज्यादा नहीं जाते, उस पे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है।
ओके।
तो अभी क्या है कि हमारे पास एक तो ये तरीका है जो हम कर सकते हैं, बट हम ये तरीका यूज नहीं करेंगे। हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमें ये पता होना चाहिए कि लेट्स से अब मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। अब जैसे आपके, सॉरी, आपके इस पूरे मेथड के अंदर ये ट्रिगर डॉट न्यू यहाँ पे एक जगह यूज हो रहा है, ठीक है, और बस एक जगह यूज हो रहा है, ठीक है, ट्रिगर डॉट न्यू एक जगह यूज हो रहा है। तो ये एक्चुअली में क्या है, अगर मैं इसको कुछ ऐसा लिखूं, लेट्स से कि, लेट्स से कि मैं अगर इसको कह दूं कि list of account, account list equal to trigger dot new, ऐसा कुछ हम लिख देते हैं, ट्रिगर पे हमने लिखा हुआ था। अगर मैं ऐसा कुछ लिखूं, ये उठा के लेट्स से मैं अगर यहाँ पे ट्रिगर पे लिख दूं तो कोई प्रॉब्लम होगी?
नहीं भैया।
नहीं होगी ना। तो अगर मैं यहाँ पे अपने एक मेथड पे मैं क्या कहूँ, क्योंकि मुझे पता है कि ट्रिगर डॉट न्यू एक मुझे लिस्ट ऑफ एस ऑब्जेक्ट देता है, ठीक है।
नहीं।
तो अगर मैं अपने मेथड में एक पै, एक पैरामीटर ले लूं जो मैं कह दूं लिस्ट ऑफ अकाउंट, क्योंकि मुझे पता है कि ये मेथड मैं हमेशा इस ट्रिगर से कॉल करूंगा और मुझे वो सारे अकाउंट की लिस्ट चाहिए जो अभी इंसर्ट हुए हैं, और मैं कह दूं लिस्ट ऑफ अकाउंट और यहाँ पे मैं यूज कर लूं list of account instead of trigger dot new, तो कोई प्रॉब्लम होगी?
नहीं भैया।
ठीक है, तो ये इतना ये जो मैंने यहाँ पे मेथड में पास किया, और अब उस वेरिएबल को, क्योंकि हमें पता है कि मेथड का वेरिएबल हम यूज कर सकते हैं, उस वेरिएबल से हमने यहाँ पे आइटरेट किया, बाकी सारी चीजें यहाँ पे हमारी चल रही हैं। तो इसमें जो है क्या कहते हैं, कोई मतलब प्रॉब्लम या कुछ भी, कोई कंफ्यूजन कुछ भी अगर आ रहा हो तो अभी आप पूछ लो।
नहीं भैया।
ठीक है, तो वो क्लियर है ना?
हाँ जी।
ठीक है, इसको एक ही लाइन में कर देता हूं मैं। हम्म, ठीक है, तो ये जो है क्या कहते हैं हमारा, ये आपको बिफोर इंसर्ट वाला सेव हो गया, चल गया, ठीक है।
सेव हो गया, अभी चला नहीं। अब क्या करोगे आप, अभी आप आफ्टर इंसर्ट को छोड़ दोगे, अभी आपको सिर्फ और सिर्फ ये जो बिफोर इंसर्ट वाला कोड है वो चेक करना है कि चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ठीक।
हम्म।
तो आप क्या करोगे, जो ट्रिगर डॉट इज बिफोर के अंदर यहाँ पे आपको जब अगर आपको इस क्लास का ये मेथड कॉल करना हो तो आप कैसे करोगे? नॉर्मल ये ट्रिगर भूल जाओ, अभी मैं कह रहा हूँ कि आपके पास ये क्लास है और उस क्लास के अंदर ये मेथड है, आपको ये कॉल करना है डेवलपर कंसोल से, तो कैसे करोगे? मैं यहाँ पे गया डिबग पे, आप मुझे स्टेप्स बताओ, वो मैं यहाँ पे लिखता हूँ।
क्लास नेम,
ठीक है, क्लास नेम,
ऑब्जेक्ट कुछ भी बना लेंगे भैया। इट्स लाइक
ठीक है, चलो मैंने नाम दे दिया हैंडलर
हाँ, न्यू कीवर्ड है जो,
न्यू,
हाँ, और कंस्ट्रक्टर जो क्लास नेम होगा सेम। हम्म।
ठीक है, ओके। अब
अब handler dot
handler dot,
method name,
ठीक है, मेथड नेम, ओके,
हाँ जी, और राउंड वो सर्कल ब्रेसेस,
हाँ ठीक है, पैरेंथेसिस बोलते हैं, ओके, हाँ
हाँ पैरेंथेसिस
ओके।
और टर्मिनेट।
अब
हाँ जी।
चल जाएगा
नहीं, यहाँ पे वैल्यू पास करनी पड़ेगी ना, list of account.
लिस्ट ऑफ अकाउंट। तो मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं नल कर दूँ, है ना, और या तो मैं एक वेरिएबल बना लूँ यहाँ पे लिस्ट ऑफ अकाउंट टाइप का और इसको पास कर दूँ, तो चल जाएगा, है ना।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
ठीक है, तो इसको कॉपी कर लो और अपने ट्रिगर पे जाओ और यहाँ पे पेस्ट कर दो जहाँ से आपको बिफोर इंसर्ट वाला कॉल करना है। ठीक है, अब ये जो अकाउंट लिस्ट है आपके पास ट्रिगर डॉट न्यू क्या देगा आपको, अकाउंट लिस्ट देगा, तो आप यहाँ से ट्रिगर डॉट न्यू पास कर दोगे और इसको सेव कर दोगे।
ठीक है भैया।
ठीक है,
हाँ जी,
तो ये क्लियर हो गया ना।
हाँ जी।
ठीक है, अब इसके बाद अब आपको ये टेस्ट करना है कि ठीक है, आप चेक करोगे, ओके, अगर इंडस्ट, सॉरी, अगर अकाउंट का डिस्क्रिप्शन नल है तो description was blank, industry education set कर दे रहा है। ठीक है, तो हम एजुकेशन वाला हटा देते हैं, हमें नहीं सेट करना एजुकेशन इंडस्ट्री को। और हमें ये चेक करना है कि अगर इंडस्ट्री ब्लैंक है तो डिस्क्रिप्शन, बस मैं थोड़ा सा चेंज कर दे रहा हूँ बस, ठीक है, अकाउंट इंडस्ट्री, वाज ब्लैंक, ठीक है, ओके। और उसके बाद नीचे शिपिंग एड्रेस वाला जो भी हमारा कॉम्बिनेशन है वो चल रहा है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें क्या होगा, अगर मैं इंडस्ट्री नल डालूं तो डिस्क्रिप्शन चेंज हो जाना चाहिए, और अगर शिपिंग एड्रेस है तो अपडेट हो जाना चाहिए, है ना।
हाँ जी।
तो टेस्ट कर लेते हैं अकाउंट पे जाके। अभी हमने सिर्फ बिफोर इंसर्ट का चेक किया है, तो न्यू पे क्लिक करके और इसमें कहते हैं हैंडलर, ठीक है, हैंडलर अकाउंट टेस्ट, और कुछ नहीं डाल, हाँ एड्रेस डाल देते हैं टेस्टिंग के पर्पज से, ठीक है। तो टास्क तो हमारा आफ्टर इंसर्ट से चल गया, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, बट हमें ये देखना है कि हमारा डिस्क्रिप्शन अपडेट हो गया और एड्रेस भी अपडेट हो गया। इसका मतलब कि हमारा बिफोर इंसर्ट वाला ट्रिगर चल रहा है, ठीक है,
हाँ जी।
ये हमारा चल रहा है। अब हम आते हैं आफ्टर इंसर्ट पे। हमारे पास कोड है आफ्टर इंसर्ट का, तो इसको कॉपी कर लो पूरा का पूरा ऐसे के ऐसे और कट कर लो, ठीक, और ट्रिगर को कर दो सेव, और अपने हैंडलर क्लास में आओ तो आपका जो मेथड है आफ्टर इंसर्ट उसको यहाँ पे पेस्ट कर दो, ठीक। अब पेस्ट करोगे तो यहाँ पे भी ट्रिगर डॉट न्यू यूज हो रहा है एक जगह पे, ठीक है, और डेफिनेटली वो एरर देगा कि इनवैलिड लूप वेरिएबल, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे एक list of account, account list pass कर देंगे। अगर पास कर दिया कोई कंफ्यूजन, और इसको यहाँ पे यूज कर लेंगे। अभी क्लियर?
हाँ जी।
अभी क्लियर?
हाँ जी। जी भैया।
हम्म, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास handle after insert again method कैसे कॉल करना है अभी बताया, उसको पता किया, तो इसको कॉपी और यहाँ पे पेस्ट, सिर्फ मेथड का नाम चेंज कर दो यहाँ पे हैंडल आफ्टर इंसर्ट, क्योंकि और कोई एक्स्ट्रा वेरिएबल वो नहीं ले रहा है। तो ये आपका हो गया ट्रिगर। ट्रिगर में अभी देखोगे, अभी लॉजिकलेस ट्रिगर नहीं बना, बट फिर भी अगर देखोगे तो ट्रिगर सुंदर सा लग रहा है, मतलब साफ सुथरा एकदम बिना किसी दिक्कत के, है ना।
हाँ जी।
ठीक है, अब टेस्टिंग की बारी आएगी, फिर से टेस्ट करना होगा, तो टेस्ट कर लेते हैं फिर से एक नया अकाउंट बना के।
हैंडलर अकाउंट टेस्ट, और बाकी अब मुझे कुछ नहीं डालना। तो टास्क यहाँ पे बन रहा है, इसका मतलब कि हमारा टास्क बन रहा है, ठीक है, सही से एकदम।
हम्म।
तो हमारा दोनों ट्रिगर चल रहे हैं। अब अगर लेकिन एक बारी देखोगे तो यहाँ पे बिफोर, बिफोर इंसर्ट और बिफोर अपडेट पे दोनों हम जो है क्या कहते हैं हैंडल बिफोर इंसर्ट ही कॉल कर रहे हैं, है ना। वो इसलिए कॉल कर रहे हैं क्योंकि बिफोर और बिफोर इंसर्ट और बिफोर अपडेट में हम चाहते हैं कि सेम पूरा का पूरा जो सेम कोड है वो एग्जीक्यूट हो, ठीक है। अब हो सकता है कि कभी भाई कोई जरूरत पड़े कि बिफोर अपडेट में कोई और लॉजिक भी चल रहा है, जरूरी नहीं है ना कि हमेशा बिफोर इंसर्ट और बिफोर अपडेट में सेम ही लॉजिक एग्जीक्यूट हो रहा हो, है ना।
हाँ जी।
तो उसके लिए अब हम यहाँ पे कंडीशन हटा देंगे ये वाली, और हम यहाँ पे एक और एल्स if लगाएंगे ऊपर। क्या करेंगे और वहां पे चेक करेंगे कि इज बिफोर है और बिफोर अपडेट है क्या, ये वाली ऐसी कंडीशन लगाएंगे, इज अपडेट, ठीक है। अगर ऐसा है तो हमें अपना मेथड कॉल कराना है इस क्लास का। मेथड क्या है वो भी हम डिस्कस करते हैं। अभी सिर्फ अभी के रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमारे, हमारे इस मेथड के अंदर हैंडल बिफोर अपडेट के अंदर वही कोड होना चाहिए जो हैंडल बिफोर इंसर्ट में है। तो हम क्या करेंगे, इसको पूरा का पूरा एज इट इज यहाँ कॉपी करेंगे यहाँ तक, ठीक है, और इसको इसमें पेस्ट कर देंगे। अब क्योंकि इसमें अगेन एक वेरिएबल हम अकाउंट लिस्ट यूज कर रहे हैं तो हम उसको पास कर देंगे अपने मेथड में। इसमें अभी तक कोई डाउट?
नहीं भैया।
ठीक है। अब अगर इसको कॉल करना है तो यहाँ पे जाके हैंड मतलब यहाँ से कह दोगे आपकी हैंडलर डॉट बिफोर अब हैंडल बिफोर अपडेट और ट्रिगर डॉट न्यू पास कर दोगे, ठीक है, ये चल जाएगा,
हाँ जी।
ठीक है। यहाँ तो कोई प्रॉब्लम?
नहीं भैया।
हम्म। अब एक चीज जो है वो जो है क्या कहते हैं, एक चीज अगर आप यहाँ पे देखोगे कि बिफोर अपडेट पे भी आपने डिट्टो वही कोड लिखा है, एक भी लाइन डिफरेंस नहीं है, और बिफोर इंसर्ट में भी आपने डिट्टो वही कोड लिखा है, एक भी लाइन डिफरेंट नहीं है, है ना।
हाँ जी।
तो क्या हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि इस पूरे कोड को इसको यहां से हटा के कहीं और एक ऐसी जगह पे रख दें और उस मेथड को यहां से कॉल कर लें और यहां से भी कॉल कर लें?
रीयूज कर लें बेसिकली। रीयूज मतलब कि जैसे कि अम, कोई एक सिस्टम है, मतलब कोई एक कोड है, कोई एक सॉफ्टवेयर है जो एक बंदे ने बना दिया। अब आपको अगर वह यूज करना है तो आप उसको आप खुद बनाने नहीं जाओगे ना। आपको ठीक है मार्केट में है, गूगल ऐप स्टोर में पड़ा हुआ है तो उसको डाउनलोड करके उसी को यूज करते हैं, क्यों बनाना, है ना।
हाँ जी।
तो जब अगर ऐसी कोई ऐसा कोई केस हो जब आपके पास सेम कोड डिटो दस बारह लाइन का कोड या पंद्रह बीस लाइन का कोड, अगर आप उसको जो है क्या कहते हैं, आपके पास सेम कोड है और आप उसको दो तीन जगह पे यूज कर रहे हो, ठीक है, तो जो है क्या कहते हैं उस केस में आप क्या करोगे कि एक मेथड बनाओगे, ठीक है, और मे भी आप एक अलग से क्लास बनाओगे, ठीक है, और उस क्लास का नाम दोगे जो भी आपकी ट्रिगर का नाम है, अकाउंट ट्रिगर, और उस क्लास का नाम होगा हेल्पर, ठीक है।
हम्म।
तो एक नई क्लास बनाते हैं और उसका नाम देंगे अकाउंट ट्रिगर हेल्पर, और इस क्लास के अंदर आपके रीयूजेबल मेथड्स होंगे। रीयूजेबल मतलब जो कि क्या कहते हैं, रीयूजेबल मेथड्स हो सकते हैं या फिर फर्दर प्रोसेसिंग हो सकती है। अभी के लिए आप सिर्फ इसमें फोकस करो, हमारा फोकस अभी के लिए इसमें होगा। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, करते जाएंगे, हम हेल्पर मेथड के फर्दर प्रोसेसिंग पे काम करेंगे, हम डिस्कस करेंगे, ठीक है।
ठीक है।
तो इसके अंदर अगर मैं क्या कहते हैं एक मेथड बना दूं, अब मैं एक स्टैटिक मेथड बनाऊंगा, पब्लिक स्टैटिक वॉइड। अब मैं यहाँ पे कह दूं, क्योंकि बिफोर इंसर्ट में हम क्या कर रहे हैं, हम सिर्फ डिस्क्रिप्शन और एड्रेस अपडेट कर रहे हैं, है ना, यही कर रहे हैं ना।
हाँ जी। हाँ जी।
अ- अभी मैं मेथड का नाम कुछ भी दे देता हूं और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ पूरा का पूरा कोड। और ये जो लिस्ट है, क्योंकि हम लिस्ट तो यूज कर रहे हैं तो हमें अकाउंट लिस्ट बनानी पड़ेगी, एक्सेप्ट करनी पड़ेगी यहाँ पे भी, ठीक है। हाँ, अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अकाउंट का डिस्क्रिप्शन अपडेट कर रहे हैं और अकाउंट की एड्रेस अपडेट कर रहे हैं, ठीक है। तो और कौन सा एड्रेस, शिपिंग एड्रेस। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, नाम देंगे उसका अपडेट शिपिंग एड्रेस। अब ये मेथड अगर कोई भी देखेगा ना तो उसको क्लियरली पता चल जाएगा कि इस मेथड के अंदर शिपिंग एड्रेस अपडेट हो रहा है, ठीक है। और किसका अपडेट हो रहा है अगर वो भी डालना है तो यहाँ पे वो भी लिख दो, अपडेट अकाउंट शिपिंग एड्रेस। तो अगर इसको कोई भी देखेगा तो उसको समझ जाएगा कि अच्छा अकाउंट पे जाके वो शिपिंग एड्रेस पे काम करेगा, उसको अपडेट करेगा।
हाँ जी।
सो ये क्लियर हो गया,
हाँ जी भैया।
ठीक है। अब क्या करोगे आप इस हेल्पर क्लास का, अगर इस मेथड को आप कॉल करना हो तो इस, इस मेथड को कैसे कॉल करोगे अब आप, इसको नॉर्मली कॉल करना हो तो?
ये डायरेक्ट हो जाएगा भैया क्लास से।
हम्म, ठीक है। तो आप यहाँ पे जाके इसको अब यहाँ से डायरेक्ट कॉल करो, अकाउंट ट्रिगर हेल्पर डॉट, इसका मेथड का नेम है अकाउंट अपडेट अकाउंट शिपिंग एड्रेस, और इसके अंदर एक पैरामीटर है जो कि टाइप ऑफ अकाउंट लिस्ट है, पास कर दो यहाँ से, और सिमिलरली इसको कॉपी पेस्ट कर लो यहाँ पे, ठीक है। इतना क्लियर हो गया।
हाँ जी।
अब कल को अगर अकाउंट इसमें बिफोर इंसर्ट में आपको कोई और लॉजिक लिखना हो तो आप एक और मेथड बना सकते हो यहाँ पे इस, इस क्लास के अंदर, यहाँ पे एक और मेथड बना लो और उस पे वो लॉजिक लिख लो। तो अब ये जो आपका लॉजिक है ये अलग-अलग हो गया, अलग-अलग मेथड्स के लिए। इसी तरह बिफोर अपडेट में अगर आज आपने ये कोड लिख दिया, कल को कोई और आ जाए, उसको बोलना कि बिफोर अपडेट में अगर ऐसा कुछ है तो ये लॉजिक लिख दो, तो उसके लिए अब आप नया वो बना लोगे, क्या कहते हैं, नया पूरा का पूरा क्लास आपके पास हेल्पर क्लास है, इसमें आपने एक नया मेथड बनाया और उसको कर दिया काम, है ना,
जी।
ठीक है। आप इसको टेस्ट कर सकते हैं क्योंकि अब हमने ये हेल्पर वाला चेंज कर दिया है पूरा का पूरा। तो इसके लिए हम यहाँ पे फिर से एक बिफोर अपडेट का ही टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे डिटेल पे जाके, हाँ, वैसे नया बना के टेस्ट करते हैं। अपडेट मतलब टेस्ट हमें दोनों करना चाहिए, ठीक है, जो भी है। तो इसको अगर आप सेव करोगे तो आफ्टर इंसर्ट चल ही रहा है, ठीक है, आपका बिफोर इंसर्ट भी चल रहा है।
जी भैया।
इसका मतलब कि आपने जो लॉजिक लिखा है वो मस्त चल रहा है बिना किसी एरर के,
हम्म।
ठीक है।
जी।
तो आप जो है क्या कहते हैं, ऐसे आपका जो हैंडलर और हेल्पर आप यहाँ पे इंप्लीमेंट करते हो। अब लेकिन अभी भी अगर देखोगे तो यहाँ पे आपका लिखा हुआ इतना कोड लिखा है, अभी हमने आफ्टर अपडेट वाला कोड लिखा ही नहीं है। तो अगर हमें चेक करना हो तो हम एक और कोड लिखेंगे, हैंडल आफ्टर अपडेट, ये हो जाएगा इज अपडेट, है ना। और अगर हमने यहाँ पे और कुछ ऐड कर दिया, लेट्स से कि आफ्टर डिलीट और बिफोर डिलीट, ठीक है, एंड देन आफ्टर अनडिलीट, क्योंकि हमने डिस्कस किया था कि इतने सारे ट्रिगर में इवेंट हो सकते हैं। तो अगर हमने सारे कर दिए यहाँ पे तो अब हमें बिफोर डिलीट का भी चेक करना पड़ेगा ना, बिफोर डिलीट और फिर आफ्टर डिलीट, आफ्टर अनडिलीट। तो यहाँ पे हो जाएगा ये इज बिफोर और ये होगा इज डिलीट, फिर ये होगा is after is delete, is after is undelete, ये हमें करना पड़ेगा। और फिर से हमारे कोड के अंदर जो है, मतलब हमारे क्लास ट्रिगर के अंदर कोई ना कोई कोड लिख गया, क्योंकि यहाँ आप दो लाइन का कोड लिखोगे। अगर दो लाइन का नहीं भी लिखना है, मान लो कि आपने इनको स्टैटिक बना दिया, नॉर्मली आप हैंडलर क्लास के मेथड्स को स्टैटिक बनाओगे जिससे कि आपको ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत ना पड़े और आप डायरेक्ट कॉल कर लो, है ना। और यहाँ पे भी आप वही करोगे, अब सीधा हैंडलर मतलब क्लास नेम से कॉल हो जाएगा, तो ये जो एक लाइन का कोड है वो आपको नहीं लिखना पड़ेगा, है ना, ये नहीं लिखना पड़ेगा आपको।
हम्म,
बट फिर भी आपके पास कहीं ना कहीं इस ट्रिगर के अंदर तो कोड है ही, है ना।
हम्म,
तो अगर हम कहते हैं कि हमारा लॉजिकलेस ट्रिगर होना चाहिए, ट्रिगर एक ही होना चाहिए जिसमें लॉजिक ना हो वो भी, मतलब हम ये भी कह रहे हैं कि ट्रिगर एक ऑब्जेक्ट पे एक ही हम बनाएं, और हम ये भी कह रहे हैं कि ट्रिगर जो है लॉजिकलेस भी होना चाहिए। तो ट्रिगर सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट में एक ही क्यों होना चाहिए, वो इसलिए कि अगर हमने एक ऑब्जेक्ट में एक से ज्यादा ट्रिगर बना दिए तो हमें ये नहीं पता चलेगा कि कौन सा वाला ट्रिगर पहले एग्जीक्यूट होगा और कौन सा वाला बाद में, और उसमें हमारी फंक्शनैलिटी उल्टी सीधी हो सकती है। तो ऑर्डर ऑफ एग्जीक्यूशन कंट्रोल करने के लिए हम ट्रिगर ऑब्जेक्ट एक किसी भी ऑब्जेक्ट पे एक ही बनाते हैं।
ठीक है भैया।
ओके,
हाँ जी।
तो वो चीज हो गई। तो अब इसके लिए जो है क्या कहते हैं हम आ, इस पे अकाउंट ट्रिगर एंड ऑल पे इस पे हमने कर लिया। अब अगर हमें हैंडलर सॉरी अब हमें इसको लॉजिकलेस बनाना है तो हम क्या करेंगे, हम अब इस क्लास एक फिर से एक और क्लास बनाएंगे और उस क्लास का नाम देंगे अकाउंट ट्रिगर डिस्पैचर। अब ये एक डिस्पैचर क्लास है। अब डिस्पैचर क्लास को ऐसे समझो जैसे कि कुरियर वाले होते हैं, तो तरह हमारे यहाँ मतलब कई सारे कुरियर वाले हैं, जैसे कि फेडेक्स हो गया, ब्लू डार्ट हो गया, अमेजोन से और भी कई तरह के कुरियर्स आते हैं। तो अमेजोन या कोई भी कंपनी क्या करती है, उनको शिपिंग दे देती है कि ये मेरी शिपिंग है और ये लोकेशन है, आपको वहां पे डिस्पैच करना है, आप अपना जो भी मेरा सामान है आप वहां पे डिस्पैच कर दो, ठीक है। तो उसके लिए जो है क्या कहते हैं, आप क्या कर सकते हो, मतलब वो लोग कंपनीज क्या करती हैं, एक ही सेंट्रलाइज्ड लोकेशन से वो देश के कोने कोने में इस जो है जगह जगह पे डिलीवरी देते हैं, वो तो डिस्पैच करते हैं वो, है ना, कि यहाँ से मैं मुझे यहाँ से चीज आई, मतलब अमेजोन से आ गई, अब उनके पास एक ही है, मतलब कई सारी चीजें हो सकती हैं अमेजोन और ये वो, बट जैसे अमेजोन से उन्होंने उनको पिकअप दिया तो अब वो अमेजोन से एक लाइन का पिकअप आया और उन्होंने कई जगह पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो वैसे ही हमारे डिस्पैचर क्लास जो है हमारे ट्रिगर से कॉल होगी और डिस्पैचर क्लास आपके हैंडलर क्लास को कॉल करेगी। अभी क्या था, अभी अकाउंट ट्रिगर जो है क्या कहते हैं कॉल करता था हैंडलर को, अब हमारी डिस्पैचर कॉल करेगी हैंडलर को। कैसे, उसके लिए मैं वो दिखाता हूं आपको बना के, थोड़ा सा डायग्राम बना के दिखाएंगे तो क्लियर हो जाएगा। अभी तक जो हमने हैंडलर क्लास और हेल्पर क्लास का कॉन्सेप्ट समझा उसमें कोई, आ, कोई भी दिक्कत, मतलब कुछ भी
नहीं भैया।
ठीक है। तो इस पे ठीक है, स्क्रीन अभी भी दिख रही है ना?
हाँ जी।
ठीक है, तो लेट से कि आपने यहाँ से स्टार्ट किया और आपका ये ट्रिगर था कोई, ठीक है, ट्रिगर था। अब ये क्या करेगा, ये कॉल करेगा आपकी डिस्पैचर क्लास को, ठीक है, डिस्पैचर क्लास को कॉल करेगा। डिस्पैचर क्लास क्या करेगा, ये कॉल करेगा आपकी हैंडलर क्लास को, ठीक है। अब हैंडलर क्लास या तो ये लॉजिक लिखेगी, ठीक है, लॉजिक प्रोसेसिंग, या तो ये हैंडल, हैंडलर क्लास जो है क्या कहते हैं दूसरी जो है क्या कहते हैं हेल्पर क्लास को कॉल कर लेगी, ठीक है। ये ऐसे चलेगा। अभी जो करंट में है वो ऐसा है कि वो कुछ ऐसा है करंट में कि क्या हो रहा है कि जो ट्रिगर है वो ही हैंडलर क्लास को कॉल कर रहा है, handler class and then handler class वही फिर से आपका या तो वो लॉजिक प्रोसेस कर रही है और या तो वो जो है क्या कहते हैं हेल्पर क्लास को कॉल कर रही है। बट जो डिफरेंस है, जो डिफरेंस अभी हमने इन दोनों प्रोसेस के बीच में फेस करने वाले हैं वो ये है कि हमने यहाँ पे ट्रिगर और हैंडलर क्लास के बीच में यहाँ पे कहीं एक और क्लास घुसा दी जिसको हमने बोल दिया डिस्पैचर क्लास, डिस्पैचर, डिस्पैच्ड नहीं, डिस्पैचर क्लास, ठीक है। अब ये क्लास सब कुछ करने वाली है आपका, ठीक। तो ट्रिगर से सिर्फ और सिर्फ अब एक लाइन का कोड होगा जो कि होगा डिस्पैचर क्लास पे बस, और डिस्पैचर क्लास सब कुछ करेगा हमारा, ठीक। अब कैसे, उसके अंदर डिस्पैचर क्लास के अंदर मैं सजेस्ट करूंगा कि हमेशा एक स्टैटिक मेथड जो इसका रिटर्न टाइप वॉइड हो, नाम रन हो, ऐसा एक मेथड बनाना हमेशा, ठीक है, public static void run and then इसके अंदर एक वेरिएबल आएगा। तो अगर आपको याद हो तो जब हम कंटेक्स्ट वेरिएबल की बात कर रहे थे तो उसमें एक वेरिएबल था ट्रिगर डॉट ऑपरेशन टाइप, जो कि वैल्यू देता है कुछ ऐसा, after insert, before insert, after update, ऐसी कुछ वैल्यूज होती हैं उसमें। ये इन, इसको इनमरेशन बोलते हैं, ठीक है। इसमें ऐसा कुछ था ना, याद है?
हाँ जी भैया।
ठीक है, तो जब ऐसा कुछ था तो ये ट्रिगर डॉट ऑपरेशन टाइप हम यहाँ पे यूज नहीं कर सकते मेथड के अंदर, ठीक। हम अगर ऐसा कुछ करेंगे तो एरर आएगी, और लेट से अगर ट्राई कर सकते हैं एरर आएगी वैसे, बट मैंने तभी ट्राई नहीं किया, बट ट्राई करके देखते हैं। एरर आ गई, invalid type trigger dot operation type, ठीक है। अब ये ऑपरेशन टाइप क्योंकि हमें ये चाहिए चाहिए जिससे हमें पता चल जाए कि आफ्टर इंसर्ट पे ट्रिगर चला है या बिफोर इंसर्ट पे चला है या आफ्टर अपडेट पे चला है या बिफोर अपडेट पे चला है, है ना। ये ये हमें चाहिए चाहिए। तो उसके लिए salesforce में एक क्लास होती है जो हमने पहले भी देखा इसको, सिस्टम, एंड इसके अंदर एक वेरिएबल होता है सिस्टम डॉट ऑपरेशन टाइप, ठीक है। और ये जो सिस्टम डॉट ऑपरेशन टाइप होता है वो बेसिकली, एक minute, system dot operation type, okay, होता तो यही है, इसमें देख लेते हैं। ना ना ना, सिस्टम डॉट ऑपरेशन टाइप ही होता है। एक minute, two P R A T I O N T I P E, okay let's see, एक बार ये चला गया। ओके, um, आई थिंक मैं भूल गया, गूगल कर लेते हैं, रुको। ओके, हाँ, इसका नाम होता है system dot trigger operation, sorry operation type नहीं होता, सिस्टम डॉट ट्रिगर ऑपरेशन होता है, ठीक है। और ये जो सिस्टम डॉट ट्रिगर ऑपरेशन होता है ये बेसिकली दोनों सिस्टम डॉट ट्रिगर ऑपरेशन और ये दोनों इक्विवेलेंट होते हैं। इसका मतलब जो वैल्यू जो है ट्रिगर डॉट ऑपरेशन टाइप में होती है वही value system dot trigger operation में भी होती है, ठीक है। तो अब आप ऐसे यहाँ पे पास कर लोगे तो जो डिस्पैचर क्लास का हर एक ट्रिगर के लिए एक अलग डिस्पैचर होगा, ठीक है। और उसमें एक मेथड, हर एक डिस्पैचर में रन मेथड कर सकते हो या डिस्पैच कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो।
जी।
डिस्पैच कर दिया, रन कर दिया, है ना।
और यहाँ पे जो है क्या कहते हैं, अब ये trigger, trigger dot operation type, तो अगर याद है हमने स्विच स्टेटमेंट की बात करी थी,
हाँ जी।
है ना, तो यहाँ पे हम स्विच स्टेटमेंट यूज करेंगे। अब अब हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे स्विच स्टेटमेंट का सिंटैक्स है स्विच ऑन और ये जो ऑपरेशन टाइप, इस वेरिएबल पे हमें स्विच करना है। अब हमें यहाँ पर कंडीशंस लगानी है, तो हम कहेंगे कि व्हेन बिफोर इंसर्ट, अगर बिफोर इंसर्ट है तो ये करो, फिर व्हेन आफ्टर इंसर्ट। अब हमें दो कंडीशन लिखने की जरूरत नहीं है कि इस पहले बिफोर चेक करें फिर इंसर्ट चेक करें। अब हमारे पास एक ही इसी वेरिएबल में बिफोर इंसर्ट, ये बिहाइंड द सीन पीछे अब हमारी प्रोसेसिंग करेगा और हमको बताएगा कि अगर हमारा ट्रिगर बिफोर इंसर्ट में चला है तो इस वेरिएबल में वैल्यू ट्रू आ जाएगी, ठीक है। और ऐसे ही हम करेंगे व्हेन बिफोर अपडेट, ठीक है, एंड ऐसे ही बोलेंगे व्हेन आफ्टर अपडेट। एंड हम यहाँ पे सारे लिख सकते हैं, मतलब before delete, after delete, depends on कि हमें कौन-कौन से ऑपरेशन यूज करने हैं। और अगर इनमें से कुछ भी नहीं है तो आप व्हेन एल्स भी लिख सकते हो, मतलब कि इनमें से कुछ नहीं है। अगर आपका ये मेथड कहीं और से कॉल हो रहा है तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, वो इसके अंदर आराम से इजीली चला जाएगा, ठीक है। अब ये आपके अंदर आपने ये सारे स्विच स्टेटमेंट लिख लिए, इसमें कोई प्रॉब्लम?
नहीं भैया।
ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अभी हम क्या करते हैं, ट्रिगर से बिफोर के केस में ये कोड कॉल कर रहे थे, इसको उठा लो यहाँ से और अपने डिस्पैचर क्लास में चाहो बिफोर इंसर्ट में डाल दो इसको, ठीक है। सिमिलरली बिफोर अपडेट पे हम ये कोड कॉल कर रहे थे, इसको यहाँ से उठा लो, बिफोर अपडेट में डाल दो। और आफ्टर इंसर्ट में हम इसको कॉल कर रहे थे तो इसको उठाओ और यहाँ पे आफ्टर इंसर्ट में डाल दो और सेव कर दो। तो ये कोड जो है ना चल गया, ठीक है। अब हमें अपने डिस्पैचर क्लास के मेथड को ट्रिगर से कॉल करना है, तो ट्रिगर में जो भी है अब वो सब कुछ हटा दो, सिर्फ एक लाइन लिखनी है, account trigger dispatcher dot method name है डिस्पैच, और इसके अंदर आपको पास करना होगा मोस्टली हमेशा ट्रिगर डॉट ऑपरेशन टाइप और डन। मतलब अगर आप मैं ये जो तरीका भी मैंने बताया इस तरीके को फॉलो करोगे तो आपको ट्रिगर से हमेशा यही लाइन कॉल करनी है। अब डिस्पैचर आपकी, जैसे आपने असाइनमेंट में अपॉर्चुनिटी पे ट्रिगर लिखा, ठीक है, तो आपका जो ट्रिगर हो डिस्पैचर होगा वो अपॉर्चुनिटी ट्रिगर डिस्पैचर होगा, ठीक है। उसके बाद आपका अगर कॉन्टैक्ट पे लिखा तो कॉन्टैक्ट ट्रिगर डिस्पैचर होगा। ऐसे आपके डिस्पैचर हर एक ट्रिगर के लिए अलग-अलग बन जाएँगे।
अब हमारा ट्रिगर लॉजिकलेस है।
जी।
अब इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक लाइन लिखी हुई है और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है, इस ट्रिगर के अंदर कुछ भी नहीं है। इस ट्रिगर से हमने डिस्पैचर कॉल किया, ठीक है, ये डिस्पैचर। अब अगर देखो अब क्या है, जैसे कि कल को आपने अभी क्या किया, आपने इस ट्रिगर के अंदर सारे इवेंट लिख दिए, ठीक है, सारे के सारे इवेंट, ठीक, जितने होने होते हैं, और आपने डिस्पैचर में वो सारी कंडीशंस यहाँ पे लगा दी। हालांकि इसमें कोई कोड नहीं है, इन कंडीशंस में कोई भी कोड नहीं है, ठीक।
हाँ जी।
कल को लेट से कि आपको कुछ आफ्टर अपडेट में कोड लिखना है तो आपको ट्रिगर छूने की जरूरत नहीं है। आप अपना हैंडलर क्लास में आफ्टर अपडेट का कोड लिखोगे, जैसे कि हैंडल आफ्टर अपडेट है, और यहाँ पे आप सीधा कॉल कर दोगे इस मेथड को, बस account trigger handler dot handle after update, ठीक है। इसके अंदर कुछ नहीं जा रहा, कोई बात नहीं, वो चल जाएगा और आपका सेव हो गया, ठीक है। तो इसमें जो है क्या कहते हैं आपका चल जाए। अब अगर इसको टेस्ट करना है तो लेट्स से टेस्ट कर लेते हैं। हमारे, हमने सारा कोड माइग्रेट कर दिया है। Dispatcher class test, parent account ले लेते हैं, कुछ भी रेटिंग, थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन डाल देते हैं। मेन सॉरी यहाँ पे कुछ नहीं डालना मुझे, ठीक है, यहाँ पे और थोड़ी बहुत वैल्यूज, ठीक है, और इसको कर दिया सेव। तो ये देखो आपका ट्रिगर चल गया, आपका अकाउंट का बिफोर ट्रिगर भी चल गया। इसका मतलब आपने जो डिस्पैचर में कन्वर्ट किया, सब कुछ किया है आपका, जो भी आपने मेहनत करी है वो सारी की सारी मेहनत सफल हो गई है। हो सकता है कि जब आप रियल टाइम में प्रोजेक्ट्स को कन्वर्ट करोगे या कर रहे हो, वैसे तो सारी कंपनियों ने ये अप्लाई कर रखा है, बहुत सारी कंपनियां यूज करती हैं इसको, कुछ कंपनियां हैं जो यूज नहीं करती, बट जब भी किसी प्रोजेक्ट में काम करो तो इस तरह का हमेशा ट्रिगर पे जब काम करो तो इस, हमेशा ऐसे कॉन्सेप्ट यूज करने हैं। और हाँ, प्रॉब्लम आएगी कभी ना, डेफिनेटली प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि धीरे धीरे सीखोगे तभी चीजें क्लियर होंगी और स्पष्ट होंगी, ठीक है।
हाँ जी।
ठीक है, अभी कोई प्रॉब्लम या कुछ भी?
नहीं भैया, ये बेसिकली हाइड करते जा रहे हैं ना उसको धीरे धीरे।
ठीक है, हाँ, उसको धीरे धीरे, वो हम क्या कह रहे थे ना, एब्स्ट्रैक्शन, इनकैप्सुलेशन, वो सब इस ऐसे ही अचीव होता है धीरे धीरे।
हाँ जी।
जी जी।
ठीक है, हम जैसे कि अब होता क्या है प्रोजेक्ट्स में, जब किसी प्रोजेक्ट में काम करते हैं, जैसे हम काम करते हैं प्रोजेक्ट्स में, तो technical as a technical architect या एज ए टेक्निकल लीड हम बना के दे देते हैं कि ये हमारा फ्रेम, एक एक कॉन्सेप्ट होता है apex trigger framework, ठीक है, वो इससे भी मतलब बड़ा होता है, इस जो भी अभी हमने सीखा इससे भी अलग ऊपर लेवल का होता है, वो एडवांस होता है वो। तो हम फ्रेमवर्क बना के दे देते हैं कि ये फ्रेमवर्क है, आपको इसे ही यूज करना है। तो डेवलपर्स को ट्रिगर टच करने की जरूरत नहीं पड़ती है, हमारे फ्रेमवर्क पे ही काम चलता है पूरा का पूरा, वो सिर्फ अपना लॉजिक लिखते हैं बस, ठीक है।
हम्म।
और आप अब धीरे धीरे आगे चल के आप भी अपना फ्रेमवर्क बना सकते हो कि मुझे अपना फ्रेमवर्क बनाना, जैसे कुछ फ्रेमवर्क्स पढ़े ऑनलाइन जो पढ़े हुए हैं उनको पढ़ा, उनको देखा और अपना खुद का बना लिया। और चाहो तो उसको कंपनी में यूज भी कर सकते हो कि ये फ्रेमवर्क है, इसको यूज कर सकते हैं करके, है ना।
जी।
अब जो हम आगे बात करने वाले हैं, आज जो नया ट्रिगर बनाने वाले हैं वो है ये सिनारियो थ्री। इस इस ट्रिगर को कंप्लीट करने के लिए हमें अपॉर्चुनिटी पे कुछ फील्ड बनानी पड़ेंगी। हम ट्रिगर बनाएंगे अपॉर्चुनिटी पे अब, ठीक है।
ठीक है भैया।
हमें अपॉर्चुनिटी पे एक फील्ड बनानी है, उसका नाम है डिस्काउंट और इसका डेटा टाइप होगा परसेंट, ठीक है। ये एक फील्ड हम बनाएंगे। दूसरा हमें एक और फील्ड बनानी है डिस्काउंटेड प्राइस करके, जिसका डेटा टाइप होगा करेंसी। तो हम चलते हैं एक फील्ड बना लेते हैं यहाँ पे। तो फील्ड बनानी है हमें अपॉर्चुनिटी पे, तो लेट्स गो टू अपॉर्चुनिटी। इसका डेटा टाइप परसेंट है, हमें क्योंकि परसेंट स्टोर करना है तो परसेंट सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट, और इसका नाम है डिस्काउंट। लेंथ इसकी होगी तीन और डेसिमल प्राइस होगा जीरो, क्योंकि परसेंटेज मैक्सिमम हंड्रेड हो सकता है और लेंथ तीन का मतलब हंड्रेड में तीन लेटर होते हैं, ठीक। और इसको नेक्स्ट किया और इस पे नेक्स्ट किया एंड then हमने किया सेव एंड न्यू, क्योंकि हमें एक और बनानी है और उस फील्ड का नाम है डिस्काउंटेड प्राइस और ये होगी करेंसी, ठीक है। और इसका होगा होगा सिक्सटीन या मे बी टेन और टू, क्योंकि प्राइस में डेसिमल हो सकता है, ठीक है। तो ये हमने कर दिया टेन और टू। हाँ, कुछ पूछना था क्या?
नहीं भैया।
ठीक है।
उसके बाद हम सेव कर लेते हैं इसको और इसको कर दिया सेव। अब हमने रिक्वायरमेंट बना लिया, अब हम रिक्वायरमेंट मतलब फील्ड्स बना लिए, अब हम रिक्वायरमेंट पढ़ते हैं। कह रहा develop an apex trigger on opportunity so that if the discount and amount field, opportunity में एक फील्ड होती है अमाउंट और डिस्काउंट हमने बना ली, ठीक है। If the account and discount fields are not blank then calculate the discount and store it in the discounted price field. मतलब हमें डिस्काउंटेड प्राइस फील्ड में स्टोर करना है डिस्काउंट। अब कैसे स्टोर, डिस्काउंट कैसे कैलकुलेट होगा, वो कुछ ऐसे होगा। यहाँ पे हम सबको पता है कि डिस्काउंट हम कैसे कैलकुलेट करते हैं कि अमाउंट जितना है उस पर डिस्काउंट से मल्टीप्लाई करके जो परसेंटेज होगा और उसका सौ से डिवाइड कर दिया, जो भी अमाउंट आएगा वो डिस्काउंट हो गया। अब डिस्काउंटेड अमाउंट मतलब डिस्काउंटेड अमाउंट जो भी है, डिस्काउंटेड प्राइस या मतलब प्राइस आफ्टर डिस्काउंट बेसिकली, तो अमाउंट माइनस डिस्काउंट कर देंगे, जो भी हमारा होगा वो डिस्काउंटेड अमाउंट में आ जाएगा। ये लॉजिक कैलकुलेशन या रिक्वायरमेंट क्लियर है?
हाँ जी।
इसमें कोई क्वेश्चंस हैं? क्वेश्चंस टू आस्क? हम्म, एक बार पढ़ लो।
एक
हाँ एक बार पढ़ लो।
हाँ जी भैया।
हम्म, है कोई क्वेश्चन?
एक सेकंड।
हम्म, हाँ मतलब आराम से, कोई दिक्कत।
अमाउंट की जो वैल्यू होगी भैया वो क्रिएट करते टाइम ही लेंगे? मतलब अ, नहीं, मतलब अमाउंट जो है वो रिक्वायर्ड होना चाहिए या नहीं स्टार्टिंग में?
ये क्वेश्चन है? नहीं, रिक्वायर्ड नहीं होना। इसमें करना कि if discount and amount field is not blank, तो ये तो आप उसमें लगा सकते हो लॉजिक में अपने,
तो ठीक है, ठीक।
कि अगर ब्लैंक है तो।
ठीक है।
ठीक है, कोई क्वेश्चन नहीं है?
हम्म, नहीं भैया।
ठीक है, इसमें एक चीज, एक क्वेश्चन जो पूछना चाहिए वो ये कि जो है क्या बोलते हैं उसको, हाँ, कि ये ट्रिगर कब चलेगा, आफ्टर इंसर्ट या आफ्टर अपडेट, मतलब इसमें कब कब हमें ये कैलकुलेट करना है। आई- मतलब हमेशा जब अपॉर्चुनिटी एडिट हो या क्रिएट हो, या फिर सिर्फ और सिर्फ अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो। तो इसमें जो है क्या कहते हैं, एक क्वेश्चन जरूर आना चाहिए था कि when should the logic get executed.
हाँ मतलब बेसिकली मैं पूछ वही रहा था कि अमाउंट जो है वो अपडेट करने पे वो होना चाहिए या कैसे।
हाँ, तो वो वैसा पूछना चाहिए था ना।
जी।
ठीक है, कोई बात नहीं। तो इसका आंसर है ओनली इंसर्ट। ठीक है, और कोई क्वेश्चन?
जी।
ठीक है, नहीं है। अब आप बताओ किस ऑब्जेक्ट पे आपका ट्रिगर होगा, ये मेरे नॉर्मल जो क्वेश्चन हम पूछते हैं।
अपॉर्चुनिटी होगा भैया।
अपॉर्चुनिटी किस इवेंट पे होगा?
बिफोर इंसर्ट।
ठीक है, बिफोर इंसर्ट पे क्यों होगा वो क्लियर है ना?
हाँ जी।
क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं हम?
हम डिस्काउंट, कितना डिस्काउंट होगा और उसके बाद उसकी वैल्यू क्या होगी।
ठीक है, क्या हम, ओके, सब प्रॉब्लम्स हम वहीं पे डिस्कस कर लेंगे, यहाँ से हटा देते हैं। ठीक है, ठीक है, मतलब बेसिकली ये प्रॉब्लम कुछ नहीं होता, ये जो आपका प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो है। ठीक है, ये तो ट्रिगर हमारा अपॉर्चुनिटी पे होगा, तो चल के अपॉर्चुनिटी पे ट्रिगर बना लेते हैं।
हाँ जी।
मैं बाकी क्लोज कर देता हूँ। ठीक है, तो अपॉर्चुनिटी पे ट्रिगर बनाने के लिए वही फाइल न्यू apex trigger, और इसका नाम होगा अपॉर्चुनिटी ट्रिगर। हाँ, तो अब यहाँ पे हम कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, ट्रिगर पे ही सब कुछ लिखेंगे या फिर, ठीक है,
क्लास के थ्रू कर लेंगे भैया।
हम्म, ठीक है, डिस्पैचर क्लास के थ्रू करेंगे, है ना।
हाँ जी।
ठीक है, तो हम यहाँ पे एम एन ओ ये रही अपॉर्चुनिटी और सबमिट कर दिया। ठीक, हमारे पास ट्रिगर बन गया। तो सबसे पहले इसका हम डिस्पैचर बनाएंगे।
अब हम डिस्पैचर के थ्रू ही चलेंगे, ठीक है, सब कुछ। अब डिस्पैचर में मेथड, कोई अगर दूसरा डिस्पैचर है तो उसको कॉपी कर लो मेथड को और यहाँ पेस्ट कर लो। जैसे हमने पहले बनाया था एक, उसको कॉपी पेस्ट कर लिया।
हम्म।
और ये जो कंडीशंस हैं ये सारी कंडीशंस हटा के हमें सिर्फ बिफोर इंसर्ट वाला चाहिए था, तो हमने बिफोर इंसर्ट रख लिया और उसके अंदर कोड हमारा भी ब्लैंक है, ठीक है, वो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये क्लियर है ना कॉन्सेप्ट, हमने क्या किया है। बाकी आपको ऐड करना हो तो आप लेटर ऑन इसमें ऐड करते जाओगे व्हेन लगा लगा के, ठीक है,
जी भैया।
ठीक। अब हमें इसका हैंडलर भी बनाना है, तो हम इसमें हैंडलर भी बना देंगे, हैंडलर। तो डिस्पैचर के अंदर हमारे पास मेथड पहले से है, तो हम इसको कॉल कर देते हैं अपने ट्रिगर से, opportunity trigger dispatcher dot dispatch, और इसके अंदर पास कर देते हैं ट्रिगर डॉट ऑपरेशन टाइप। इसका काम हो गया। कल को हमें अगर ट्रिगर में कोई और इवेंट डालना होगा तो वो यहाँ पे आके वो एक सिंपल सा आफ्टर इंसर्ट या बिफोर इंसर्ट या सॉरी बिफोर अपडेट जो भी यहाँ पे डालना होगा वो यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक।
हाँ जी।
अब आपको ट्रिगर छूने की जरूरत नहीं है, आपका ट्रिगर हो गया पूरा का पूरा। अब ट्रिगर हैंडलर पे आते हैं, डिस्पैचर हमारा बन गया। अब ट्रिगर हैंडलर के अंदर एक मेथड बना देते हैं हम, पब्लिक स्टैटिक वॉइड और हैंडल, क्योंकि हमारा बिफोर इंसर्ट पे चलेगा तो हमने कह दिया हैंडल बिफोर इंसर्ट। और इसके अंदर हमें कौन सा पैरामीटर पास करना होगा, किस तरह का, आपको वो सारी अपॉर्चुनिटीज चाहिए जो क्रिएट हो रही हैं और फिर उनके डिस्काउंट कैलकुलेट करने हैं, ठीक है।
हाँ जी।
तो लिस्ट ऑफ अपॉर्चुनिटी चाहिए ना आपको,
हाँ जी, लिस्ट ऑफ अप्रोच।
तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ अपॉर्चुनिटी और ये अपॉर्चुनिटी लिस्ट, ठीक।
हाँ जी।
अब इसको सेव कर लेते हैं और इस मेथड को हम अपने हैंडलर सॉरी डिस्पैचर से कॉल कर देते हैं और यहाँ पास कर देते हैं ट्रिगर डॉट न्यू, क्योंकि हम न्यू रिकॉर्ड्स पे काम करने वाले हैं, ठीक।
न्यू। हाँ जी।
अब हमारा डिस्पैचर का भी काम हो गया फिलहाल के लिए। अब आते हैं हम हैंडलर पे। तो क्योंकि हमें हर एक अपॉर्चुनिटी के लिए चाहिए तो फॉर लूप जरूर लगाएंगे, अपॉर्चुनिटी ओपीपी कॉलन, और ये जो हमारा अपॉर्चुनिटी का लिस्ट है। फॉर लूप क्यों लगा रहे हैं, अ, इसका कोई मतलब कंफ्यूजन कुछ भी हो तो अभी पूछ सकते हो बिना किसी दिक्कत के,
नहीं भैया।
ठीक है। अब हमारा जो ये रिक्वायरमेंट है, लेट्स इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं अपने यहाँ पे मेथड के ऊपर। हम हमेशा जो रिक्वायरमेंट कॉपी पेस्ट करते हैं वो मेथड के ऊपर करते हैं, ठीक है। मेथड के ऊपर और भी बहुत कुछ लिखते हैं, क्या वो हम आगे बात करेंगे। अभी के लिए हम सिर्फ इतना ही रखते हैं, जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो ये है।
और यहाँ पे इसको ऐसे एंटर कर लेते हैं। हम्म ठीक है, ऐसे हमारा है कि हम सबसे पहले ये क्या कह रहा है कि develop an apex trigger on opportunity so that if the discount and amount field is not blank. तो सबसे पहले हमें जो है क्या कहते हैं एक कंडीशन लगानी है, ठीक है। और कंडीशन लगाने के लिए जो है क्या कहते हैं हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इफ यूज करेंगे और हमें क्या चेक करना है, इफ अपॉर्चुनिटी का अमाउंट, अपॉर्चुनिटी में एक फील्ड होती है अमाउंट, उसका एपीआई नेम भी अमाउंट होता है, ठीक है, is not equal to null and and OPP dot discount is not equal to null, क्योंकि अगर दोनों में नल वैल्यू नहीं होगी तभी हम कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि अगर अमाउंट में हुई डिस्काउंट में नहीं हुई तो कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, या डिस्काउंट में हुई अमाउंट में नहीं हुई तो भी कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक।
हाँ जी। हाँ जी।
तो बेसिकली जब दोनों में हो तभी करेंगे हम। तो अब यहाँ पे हम डिस्काउंट कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास हमने पहले ही फॉर्मूला दे दिया है, और क्योंकि डिस्काउंट है तो वो जो है किसी में भी हो सकता है, मतलब परसेंटेज में भी हो सकता है, सॉरी परसेंटेज करें वो डेसिमल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो हम डिस्काउंट मतलब जब भी हम करेंसी वगैरह की बात करेंगे, डिस्काउंट की बात करेंगे या किसी बड़े नंबर की बात करेंगे जिसमें डेसिमल होगा, तो हम हमेशा डेसिमल यूज करेंगे उसको स्टोर करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, हम कहेंगे OPP dot amount into OPP dot discount. कोई कंफ्यूजन इस लाइन में?
नहीं भैया।
ठीक है। और दूसरा चीज हमने फॉर्मूला यहाँ पे दे ही दिया है, अगर नहीं भी दिया है तो आपको सिंपल सा फॉर्मूला वही करना है। आपका फॉर्मूला यही हो जाएगा OPP dot amount minus discount, ये आपका हो गया डिस्काउंटेड प्राइस। फिर क्या कहता है, store it in a discounted price field. तो आप क्या करोगे इसमें ओपीपी डॉट आपकी जो फील्ड है डिस्काउंटेड प्राइस, इसमें डाल दोगे आप डिस्काउंटेड अमाउंट। वैसे इस फील्ड का नेम तो होना चाहिए प्राइस आफ्टर डिस्काउंट, क्योंकि वही है, बट हम इसमें डिस्काउंटेड प्राइस में हम इसको डाल देते हैं, सॉरी डिस्काउंट को ही डाल देते हैं कि इतना प्राइस हमने डिस्काउंट कर दिया, और एक फील्ड और बना लेते हैं प्राइस आफ्टर डिस्काउंट करके। तो इसमें क्या होगा, इसमें हम ये डालेंगे कि कितना हम डिस्काउंट कर रहे हैं, और एक फील्ड और बनाते हैं प्राइस आफ्टर डिस्काउंट जो कि करेंसी फील्ड होगी।
और ये होगी सोलह और दो, ठीक है। नेक्स्ट, मतलब हम दो फील्ड क्यों बना रहे हैं इसका भी वो समझ में आ रहा है ना यूज,
हाँ जी।
ठीक है। अब हम इसका एपीआई नेम ले लेंगे प्राइस आफ्टर डिस्काउंट, और इस पे जाके यहाँ पे डाल देंगे O, O P P dot price after discount equal to discounted price, और अब इसको कर देंगे सेव, क्योंकि और कुछ हमें करना नहीं है, हमारा सब कुछ सेम है, हम सेम ऑब्जेक्ट पे सेम फील्ड अपडेट कर रहे हैं, तो डीएमएल करने की जरूरत नहीं है, हमारा कैलकुलेशन हो गया, सब कुछ हो गया। अब बारी आ गई हमारी टेस्ट करने की, ठीक। तो उसको, अ, टेस्ट करने के लिए हम यहाँ पे आते हैं और अब हमारा अपॉर्चुनिटी का रिकॉर्ड बनेगा, ठीक। कोई भी एक अपॉर्चुनिटी बना लेते हैं, let's say test opportunity, close date कुछ भी डाल देते हैं, स्टेज कुछ भी डाल दो, और ये अमाउंट फील्ड है। तो पहले हम क्या करते हैं, कुछ भी नहीं डालते ना, अमाउंट फील्ड में कुछ नहीं डालते, बट डिस्काउंट, अम, ये वैसे डिस्काउंट परसेंटेज है, इसको चेंज करेंगे अभी। इसमें डिस्काउंट में हमने लेट्स से डाल दिया पाँच, तो पाँच परसेंट दिखा रहा है, ठीक है, और इसको कर दिया सेव। तो जो डिस्काउंटेड प्राइस और जो है प्राइस आफ्टर डिस्काउंट नहीं आना चाहिए क्योंकि अमाउंट नहीं है, ठीक है, ये नहीं आना चाहिए था ना, है ना, ठीक।
हाँ जी। हम्म।
अब हम एक और अपॉर्चुनिटी बनाते हैं, टेस्ट अपॉर्चुनिटी वन। इस पे हम अमाउंट कुछ भी डाल देते हैं और क्लोज डेट डाल देते हैं, स्टेज परसेंटेज नहीं डालेंगे, डिस्काउंट परसेंटेज नहीं डालेंगे, और इसको कर देंगे सेव। तो भी कैलकुलेट नहीं होना चाहिए, है ना।
हाँ जी।
अब अगर हम एक अपॉर्चुनिटी और बनाएँ, ठीक है, और इसमें कह दें कि डिस्काउंट अमाउंट टेस्ट, और इसमें लेट्स से नाइन्टी थाउजेंड अमाउंट डाल दिया, डेट कुछ भी डाल दी, स्टेज डाल दिया, निगोशिएशन रिव्यू, डिस्काउंट डाल दिया आठ परसेंट। अब अगर इसको मैं सेव कर दूँ तो हमारा कैलकुलेशन चलना चाहिए आठ परसेंट मतलब eight into nine seventy two मतलब सेवेंटी टू हंड्रेड, और आ गया eighty two eighty two thousand eight hundred discounted price, price after discount. ये कैलकुलेट हो, कैलकुलेट हो गया इजीली, है ना।
हाँ जी।
तो अब इसमें बेसिकली ये डिस्काउंट परसेंटेज होना चाहिए, तो इसको हम अपॉर्चुनिटी में जाके फिर से उस फील्ड को सर्च कर सकते हैं डिस्काउंट, और इस पर क्लिक करो और इसको एडिट करो, और इसका सिर्फ लेबल चेंज कर सकते हैं, फील्ड नेम चेंज नहीं होगा क्योंकि फील्ड नेम हम एपेक्स क्लास में यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो हम कर देंगे डिस्काउंट परसेंटेज और एक पॉपअप आएगा, क्लिक करो ओके एंड सेव।
और फिर अगर इसको रिफ्रेश करोगे तो अब यहाँ पे आएगा डिस्काउंट परसेंटेज। अब ठीक है, बंदे को यूजर जो भी यूज करेगा उसको डिस्काउंट परसेंटेज ही दिखेगा, कोई इशू नहीं आएगा उसमें। ठीक,
जी।
तो ये जो है क्या कहते हैं हमारा एक और ट्रिगर था जो हमने एक कैलकुलेशन और ऑल का जो है यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया। अब जो हम नेक्स्ट इंप्लीमेंट करने वाले हैं वो है apex trigger for prevent duplicate record. But ये जो हम करेंगे वो हम करेंगे कल, बाकी असाइनमेंट और वो सब यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो अब और कोई डाउट इसमें कुछ भी है अगर तो पूछ लो।
भैया वीडियो देखने के बाद पूछता हूँ एक बार।
ठीक है, एक चीज और, एक जो है क्या कहते हैं वो अपना गिटहब अकाउंट बना लेना।
कैसा भैया?
गिटहब मैं बताता हूँ कैसे।
हाँ
ये मैं असाइनमेंट हटा देता हूँ। ठीक है, बेसिकली मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, गूगल पे जाना और इसमें डालना गिटहब डॉट कॉम। ठीक है, और वैसे मेरा बना हुआ है, मैं वैसे दिखा देता हूँ इनकॉग्निटो में जाके यहाँ पे जाओ गिटहब डॉट कॉम और तो इसमें जाना साइन अप। ठीक है, तो यहाँ पे वो ईमेल मांगेगा, तो इसमें अपनी ईमेल डाल देना, जैसे मेरी ईमेल ये है।
जी।
ठीक है, फिर कंटिन्यू करना तो पासवर्ड मांगेगा, फिर कंटिन्यू करोगे तो वो कुछ पजल वगैरह मांगेगा। ठीक है,
हाँ जी।
और फिर वो करके फिर इसका एक अकाउंट बना लेना। इसमें एक यूजर नेम मांगेगा, तो यूजर नेम अपना यूजर नेम नॉर्मल होता है ऐसा, आ, जैसे कि एक मिनट में ऐसा कुछ कर देता हूँ। हाँ, यहाँ पे यूजर नेम मांगेगा तो यहाँ पे अपना यूजर नेम दे देगा। जैसे कि मैं अगर अम, इसका नाम ऐसे ही दे दूँ, यूजर नेम अंडर, ये बताएगा यूजर नेम अवेलेबल है या नहीं। फिर कंटिन्यू करोगे तो ये यस और नो करेगा। फिर कंटिन्यू करोगे तो पजल करवाएगा। यहाँ पे पूछेगा कि अम, दो आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स किसमें सेम, जिसमें दो ऑब्जेक्ट, जैसे इसमें सेम है तो इस पे क्लिक करोगे। ठीक है, फिर अब इसमें कौन से पिक्चर में इसमें सेम है, इस पे क्लिक करोगे और फिर नीचे आएगा क्रिएट अकाउंट।
हाँ जी।
तो जब क्रिएट अकाउंट करोगे तो वो ये जो ईमेल है, ये मतलब जो भी ईमेल डालोगे इसमें उस पर एक वेरिफिकेशन कोड भेजेगा।
हम्म, जी।
तो उस वेरिफिकेशन कोड को वहां पे इसमें एक इनपुट आएगा, उसमें डाल देना और अकाउंट बन जाएगा। और उसके बाद फिर ये जो यूजर नेम है वो मेरे साथ कल शेयर कर देना, और फिर इस गिटहब में मैं कोड शेयर कर दूंगा, जो भी हम हैंड्स ऑन करते हैं ना, मैं यहाँ पे तो रख ही रहा हूँ,
हाँ जी।
क्या कहते हैं क्विक डॉक्यूमेंट में मैं कोड गिटहब रेपो में शेयर कर दूंगा, तो वहां पे सारा का सारा पड़ा रहेगा एक साथ।
जी भैया।
ठीक है,
जी।
ठीक है, तो